So what is up guys, welcome to our YouTube channel JOA Warriors. So आज हम mock test series को कंटिन्यू ना करते हुए डिस्कशन करेंगे टॉपिक वाइज, क्योंकि अभी जो है वो एग्ज़ाम पोस्टपोन हो चुका है, रद्द नहीं हुआ है, पोस्टपोन हो चुका है और अभी लगता है कि लगभग एक महीना तो आपका मिनिमम लग जाएगा एग्ज़ाम को दोबारा कंडक्ट करवाने में। तो अभी हमारे पास सफिशिएंट टाइम है कि जो हमारे तो ऐसे टॉपिक हैं जो जिनके ऊपर की डाउट है बनवा, उन टॉपिक को जो है वो बिल्कुल खंगालें, उनकी जड़ तक पहुँचे, कॉन्सेप्चुअल अप्रोच रखें और इसके साथ ही एक जो कॉन्सेप्चुअल क्लियरेंस होती है उसको करें, पारदर्शिता रखें कि इसमें कॉन्सेप्ट में जड़ तक हम कॉन्सेप्ट की जाएंगे, बहुत ही लेमैन और बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, आम लैंग्वेज में, एक फ्रेंडली लैंग्वेज में हम आपको बताएंगे Concepts को। तो इन Concepts की रेस में आज हमने जो जितनी भी कीज़ होती हैं, primary key होती है, सुपर की होती है, कैंडिडेट की, फॉरेन की, उनसे रिलेटेड हम टॉपिक लेकर आए हैं। आज हम डिस्कशन करेंगे primary key के बारे में। एक ही की को आज हम डिस्कशन करेंगे, तह तक जाएंगे, बिल्कुल सिंपल वे में देखा जाएगा। जो व्यक्ति स्टार्टिंग से Preparation कर रहा है वो भी इसे देखेगा, जो जिसके मन में डाउट है वो इस वीडियो को देखेगा। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। channel के ऊपर नया है वो तो channel को कीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि बेहतरीन कंटेंट के साथ हम आपके लिए डेली बेसिस पर वीडियो लेकर आते हैं। तो without further delay let's get started. तो primary key की सबसे पहले देख लेते हैं कि भाई डेफिनेशन क्या होती है कि व्हाट इज primary key. तो primary key is the minimal, minimal set of attributes of a table that has the task to uniquely identify the rows, or we can say the tuples of the given particular table. अब ये तो आपकी जो है वो बुकिश लैंग्वेज आ गई, या फिर आपकी जो है वो नेटिश जो नेट है, इंटरनेट है, उसकी लैंग्वेज आ गई। अब हम इसके मतलब को भी समझ लेते हैं भैया कि आखिरकार मतलब क्या होता है, क्योंकि लैंग्वेज सभी पढ़ रहे हैं, बुक में भी लैंग्वेज पढ़ रहे हैं आप, और बुक्स में ही पढ़ रहे हैं, इंटरनेट से ही पढ़ रहे हो, क्लासेस से पढ़ रहे हो, पर अब हम इसके मतलब को जानेंगे कि आखिर कहना क्या चाह रहे हैं। तो जो हमारी primary key होती है वो मिनिमल सेट होती है, परंतु मिनिमल सेट होती है एट्रीब्यूट का। अब हमको यहाँ पर जो है वो इन लाइंस की तह तक जाना है। जी एट्रीब्यूट क्या होता है बेसिकली, एट्रीब्यूट को मैं आपको जो mock test हमने जो करे थे तो वहाँ पर हमने बताया था कि ए सी एफ की फॉर्म में लिखा जाता है एट्रीब्यूट को। ए से आपका एट्रीब्यूट, सी से कॉलम और एफ से फील्ड। तो अगर आपको यहाँ पर कॉलम आ जाए या फील्ड आ जाए तो उसका मतलब एक ही होगा, यानी कि कॉलम की बात की जा रही है। एट्रीब्यूट का मतलब है कॉलम। अब primary key is the minimal set of attributes, यानी कॉलम्स का सेट है। ऐसे मिनिमम, मिनिमल कॉलम का मतलब ऐसे कम से कम कॉलम्स का सेट है ऑफ अ टेबल, कि एक टेबल के अंदर हमारे पास जो मिनिमल नंबर या सबसे कम नंबर के जो कॉलम्स दिए गए हैं उन सबसे कम नंबर्स के कॉलम का एक ऐसा सेट है that has, that has the task to uniquely identify the rows, जो कि किसी रो को अलग से आइडेंटिफाई करेगी। हमारे पास कॉलम दिए गए हैं तो हमने ऐसे मिनिमम कॉलम छांटने हैं, ऐसे कम से कम कॉलम छांटने हैं, जितना कम हो सके उतने कम कॉलम छांटने हैं, जो हमें क्या डिफाइन करे, जो डिफाइन करें कि हमारे पास जो रो है उसकी एक अलग आइडेंटिटी किस तरह की है, और we can say the tuples of the given particular table. तो टपल्स को भी जो है वो रो कहा जाता है। तो अगर जैसे कि हमने ए सी एफ हमने आपको शॉर्टकट फॉर्म बताई है एट्रीब्यूट, कॉलम्स और फील्ड की, उसी तरीके से टपल की क्या आती है भैया, अपाचे की बाइक आती थी आर टी आर, आर टी आर तो रो, टपल और आपका रिकॉर्ड्स, रो टपल रिकॉर्ड्स। तो अगर रोज आ जाए, टपल्स आ जाए, रिकॉर्ड आ जाए, तो इससे भयभीत मत होइएगा। अब यहाँ से निष्कर्ष हमारे पास क्या निकल कर आता है, देखिए primary key क्या होती है, ये उन एट्रीब्यूट्स या कॉलम्स का, उन कम से कम एट्रीब्यूट्स और कम से कम कॉलम्स का वो समूह होती है जो कि एक रो की आइडेंटिटी को अलग दिखाती है। कॉलम्स, एक ऐसा हम कॉलम सिलेक्ट करते हैं जो कि कॉलम, जिस कॉलम की जो वैल्यू होती है वो एक रो की अलग आइडेंटिटी को जो है वो प्रदर्शित करती है। Primary key is the minimal set of, यानी कि कम से कम सेट, जितना कम हो सके उतना कम सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स यानी कॉलम्स का सेट है on a table that has task to uniquely identify, जो जिसका कार्य क्या होता है, यूनिकली आइडेंटिफाई मतलब एक अलग तरीके से पहचान करवाना किसकी, एक पर्टिकुलर रो की और एक पर्टिकुलर टपल की। रो और टपल सेम होते हैं, रो भी आपकी सेम होती है, टपल भी आपका सेम होता है और रिकॉर्ड्स भी। उसी तरह आपका एट्रीब्यूट भी सेम होता है, कॉलम सेम होता है और फील्ड आपकी बिल्कुल सेम होती है। तो ये होती है भाई हमारी क्या होती है, primary key. आई होप आपको समझ आ गया होगा। इसके बाद हम इसके एग्जाम्पल के ऊपर चलते हैं। देखिए ये रहा इसका एग्जाम्पल। अब यहाँ पर क्या दिया गया है भैया, देखिए टेबल आपको दिया गया है, ठीक है जी। टेबल में आपके ये क्या है, इस तरीके से आप इस तरीके से देखो तो ये आपके क्या है, एट्रीब्यूट्स हैं, ये या आपके कॉलम्स हैं। ए सी एफ की कैटेगरी में से देखा जाएगा, एट्रीब्यूट है, कॉलम है, फील्ड है। और अगर आप इसे हॉरिजॉन्टली इस तरीके से देखो तो ये आपकी क्या बनाई जा रही है, आपकी बनाई जा रही है भैया रो, ठीक है। रो, आर टी आर, रो भी नहीं कह सकते हैं, टपल भी नहीं कह सकते हैं और रिकॉर्ड्स भी नहीं कह सकते। तो इस चीज़ को याद रखिए, जब आप वर्टिकली इसे डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हो तो आप फील्ड कॉलम की फॉर्म में कर रहे हो, एट्रीब्यूट की फॉर्म में कर रहे हो वर्टिकली। हॉरिजॉन्टली जब हम इसे गिरा रहे हैं, इस तरीके से देख रहे हैं भैया, तो ये हमारी रो बन जाती है, टपल बन जाती है और रिकॉर्ड बन जाती है। देखिए ये चीज़ आई होप आपको क्लियर हो चुकी होगी। अब हम देखते हैं, तो हमने क्या बताया था कि मिनिमल सेट ऑफ एट्रीब्यूट, तो ये हमारे पास देखिए एट्रीब्यूट दिए गए हैं। अब इसका मिनिमल सेट कौन सा होना चाहिए जो कि रो की अलग वैल्यू को दिखाए, ठीक है जी। अब यहाँ पर हमने क्या लिया, यहाँ पे हमने स्टूडेंट का रोल नंबर ले लिया है, उसका नेम ले लिया और उसके जो है वो मार्क्स ले लिए कि उसने एग्जाम में कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं। तो रोल नंबर हमने क्या दिया भैया, सपोज कीजिए एक का रोल नंबर 101, एक का 102, एक सौ एक का 103 है। उसी प्रकार से नाम हमने मेंशन किए, एक का एक्स है, एक का वाई है, एक का जेड है। और नम मार्क्स हमने बताया कि जो रोल नंबर 101 है इसका मार्क क्या हो गया आपका भैया, इसका नाम हो गया एक्स और इसके मार्क्स कितने हो गए आपके 34 यानी कि 34। उसी तरह रोल नंबर जो 102 है उसका नाम है वाई, मार्क्स हैं 46, 46 और रोल नंबर जो 103 है उसका नाम है जेड और मार्क्स है 94। अब यहाँ पर क्या हो सकता था, यहाँ पर ऐसा ज़रूरी नहीं है कि भैया नाम जो है वो एक्स वाई जेड ही हो सकता था। अब हो सकता था कि यहाँ पर जो है वो 101 का नाम भी आपका एक्स हो और 103 का नाम भी आपका एक्स हो, ये कंडीशन आपकी बन सकती थी। इसके साथ ही एक और कंडीशन आपकी बन सकती थी किसको लेकर, मार्क्स को लेकर। अब हो सकता था यहाँ पर कि आपके पास चौंतीस ही आपके 101 रोल नंबर के मार्क्स हों और चौंतीस ही आपके जो है वो 103 रोल नंबर के मार्क्स हों। तो देखिए अब हमने क्या करा कि जो primary key हमारे पास होती है वो यूनिकली आइडेंटिफाई करेगी रोज़ को, यूनिकली आइडेंटिफाई करेगी रोज़ को। तो इसका कार्य क्या होता है कि हम एक ऐसी वैल्यू सिलेक्ट कर लें जिसको कि हम जब हम अपने टेबल के ऊपर क्लिक करें तो वो हमारी पर्टिकुलर रो का डाटा हमें दिखा दे, ये एक यूनिक आइडेंटिफाई हमें दे दें। अब देखिए यहाँ पर यूनिक क्या है, रोल नंबर है। अब ऐसा तो नहीं है भैया कि एक ही व्यक्ति या एक ही स्टूडेंट के दो रोल नंबर होंगे या फिर एक ही रोल नंबर के ऊपर दो स्टूडेंट बैठे होंगे। अब रोल नंबर एक है तो उसका स्टूडेंट भी वहाँ पर एक बैठेगा, या आपका दूसरा रोल नंबर है तो दूसरे पे भी एक ही स्टूडेंट होगा, तीसरा रोल नंबर है यहाँ पर भी एक ही स्टूडेंट होगा। परंतु ये पॉसिबल है कि 101 रोल नंबर पर भी हमारा जो है वो एक्स ही हो और 102 रोल नंबर भी एक्स ही हो, एक ही कक्षा में दो नाम के व्यक्ति हमारे हो सकते हैं। ठीक है जी, तो नेम इक्वल हो सकते हैं, बिल्कुल जी सेम हो सकते हैं। मार्क्स की अगर बात की जाए, जो स्कोर किया है इन्होंने, जो अंक लेकर आए हैं, तो ऐसा भी हो सकता है कि जो एक्स के नंबर हैं उतने ही आपके जो हैं वो वाई के नंबर हों और उतने ही आपके जेड के नंबर हों। तो ये तो हमारा सेम नहीं हो रहा है, अलग अलग हमारा क्या हो सकता है इसमें रोल नंबर। देखिए रोल नंबर हमारा जो है वो हर एक व्यक्ति का अलग हो सकता है। रोल नंबर की जगह हम यहाँ पर स्टूडेंट आईडी नंबर भी ले सकते हैं कि जो स्टूडेंट का आईडी नंबर हो वो भी हमारा बिल्कुल अलग हो सकता है। तो जब हम क्या करेंगे डाटाबेस के अंदर, जब हम क्या करेंगे primary key का हम फंक्शन लगाएँगे डाटाबेस के अंदर, और जब हम क्या करेंगे कि वहाँ रोल नंबर को primary key बना देंगे, किसको बना देंगे भाई, रोल नंबर को हमने क्या बना दिया, primary key बना दिया। और जब जैसे ही हम वहाँ पर कमांड में रोल नंबर को इस तरीके से लिखकर primary key एक्शन कर कर वहाँ पर 101 लिखेंगे और क्लिक करेंगे तो वो हमें ये वैल्यूज़ को सिलेक्ट करके दे देगा। 101 के बाद हमारे पास क्या आएगा कि 101 के बाद रोल नंबर 101, उसका नाम क्या आएगा एक्स, और मार्क्स कितने आएँगे 34। तो ये क्या कर रहा है, ये हमारे पास क्या है, मिनिमल सेट ऑफ एट्रीब्यूट। ये हमारे पास मिनिमल सेट ऑफ एट्रीब्यूट हैं जिनको कि सिलेक्ट करके हम रो की यूनिक आइडेंटिटी बता सकते हैं, मतलब रो को अलग तरीके से बता सकते हैं। कॉलम्स की वैल्यू को सिलेक्ट करके हम पर्टिकुलर रो की आइडेंटिटी को बता सकते हैं। कॉलम की वैल्यू को सिलेक्ट करके एक पर्टिकुलर रो की आइडेंटिटी को हम बता सकते हैं। इस तरीके से जो है वो primary key का उपयोग किया जाता है। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कि भैया कंडीशंस क्या-क्या रहती हैं primary key के लिए। तो प्राइमरी के लिए सबसे पहली कंडीशन हमारे पास क्या आती है, मिनिमल। मिनिमल का मतलब है कि कम से कम एट्रीब्यूट, कम से कम कॉलम। स्टेटमेंट को देख लेते हैं, the primary key should be composed of minimum number of, इस चीज को जो है वो मार्क कीजिए, मिनिमम नंबर ऑफ मतलब ऐसे कम से कम, जितने कम हो सके, मैक्सिमम की एक कॉलम ऐसा होना चाहिए, मिनिमम नंबर ऑफ एट्रीब्यूट्स यानी कि columns that satisfy unique occurrence, unique occurrence of tuples, जो कि रो की, रो को मतलब इस तरीके से दिखाए कि जो रो की वैल्यूज हैं वो बिल्कुल अलग हैं। अब सपोज कीजिए अगर हमने यहाँ पर primary key एक्स रखा होता और इन तीनों का नाम एक्स होता, तो अगर हम एक्स के नाम से सर्च करते तो यहाँ पर जो है वो तीनों के नंबर वो दिखा देता, ये भी पॉसिबल था। परंतु हमने primary key कौन सी सेट करी भैया, रोल नंबर, तो मतलब 101 के साथ उसका नाम आएगा, उसके नंबर आएंगे। अब जब हम 101 दबाएंगे तो ऐसा तो नहीं है कि भैया दो व्यक्ति के नाम आ जाएंगे। रोल नंबर 101 पे हमारा एक ही व्यक्ति बैठा हुआ है, चाहे उसका नाम बिल्कुल, चाहे आपकी क्लास में 10 बच्चे हैं और 10 10 का नाम बिल्कुल सेम है, परंतु रोल नंबर तो अलग रहेगा। तो ये चीज़ यहाँ पर फॉलो हो रही है। सो अब देखते हैं कि so if one candidate key is formed using two attributes, तो अब हम कैंडिडेट की को जान लेते हैं भैया कि कैंडिडेट की क्या होती है। आखिरकार यहाँ बात की जा रही है कि अगर एक कैंडिडेट की होती है वो बनती है दो एट्रीब्यूट्स यानी कि दो कॉलम्स के मिलाकर बनती है, and another using a single attribute, और दूसरी जो कैंडिडेट की है वो एक सिंगल कॉलम को बनाकर बनती है। अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पर कंडीशन दे रहे हैं कि सपोज कीजिए अगर आपके पास एक की है, वो आपकी एक कैंडिडेट की है जो कि दो कॉलम्स को बना के बन रही है। एक कैंडिडेट की है आपकी जो कि आपके दो कॉलम्स को बना के बनी है। सपोज कीजिए ये कैंडिडेट की है आपकी जो दो कॉलम को बना के बन रही है, ठीक है जी। उसके बाद and another using a single attribute, और जो अनदर है आपके पास वो एक रोल नंबर को ही बनाकर बन रही है। तो हम किसको चूज़ करेंगे भैया? हम चूज़ करेंगे उसको जो कि एक मिनिमम सेट को बनाकर बन रही है, और मिनिमम क्या होगा, दो से कम होगा एक। तो हम किसको चूज़ करेंगे कि then one with the single attribute key should be chosen as the primary key. तो जो सिंगल कॉलम को डिफाइन करेगी वो ही हमारी primary key होगी। हमारे पास क्या हो सकता है कि यूनिक आइडेंटिटी हमारे पास दोनों हो सकती है। यहाँ पे यहाँ पर मैं एक और चीज़ आपको बता देता हूँ, देखिए इसके साथ एक और एग्जांपल मैं आपको देकर चलता हूँ। यहाँ पर ब्लैंक शीट है हमारे पास, एक और एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि कैंडिडेट की और primary key में किस तरीके से यहाँ पर जो है वो बात की जा रही है। सपोज कीजिए कि हम एक क्लास का जो है वो टेबल बना रहे हैं, ठीक है जी, टेबल हमने बना दिया। अब हमने क्या करना है कि एक जगह हम उसका क्या कर रहे हैं, रोल नंबर यहाँ पर लिख रहे हैं टेबल में, दूसरी जगह उसका जो है वो नेम लिख रहे हैं, तीसरी जगह उसके क्या कर रहे हैं भैया, हम तीसरी जगह क्या कर रहे हैं उसका हम नंबर्स लिख रहे हैं, ठीक है जी, नंबर लिख रहे हैं, और चौथी जगह उसके ईमेल आईडी लिख रहे हैं, ठीक है। ईमेल आईडी को हम काट देते हैं, हम सपोज कीजिए उसका क्या कर रहे हैं भैया, फ़ोन नंबर हम लिख रहे हैं। अब रोल नंबर मैंने यहाँ पर क्या कर दिया कि व्यक्ति का एक दो तीन ही बच्चे हमने लिए, तो तीन रोल नंबर हमने कर दिया। नेम एक का हमने कर दिया भैया आशीष, ठीक है जी, आशीष, दूसरे का कर दिया हमने आभा, और तीसरे का हमने कर दिया निशांत। आशीष, आभा और निशांत। नंबर हमने इसके बता दिए भैया, इसके पाँच नंबर हैं, इसके छः नंबर हैं और इसके सात नंबर हैं। परंतु आशीष और आभा हैं दोनों भाई बहन हैं। कंडीशन यहाँ पर क्या लग जाती है कि आशीष और आभा जो हैं वो दोनों भाई बहन हैं यहाँ पर, ठीक है। तो उनके जो फ़ोन नंबर होगा, हो सकता है वो अपने फादर का नंबर तो, तो इस इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि उनके फ़ोन नंबर भी बिल्कुल सेम हो गए। तो यहाँ पर इन दोनों के हमारे फ़ोन नंबर सेम हो गए और इसका जो है वो बिल्कुल फ़ोन नंबर डिफरेंट हो गया। अब यहाँ पर क्या चीज़ बनती है, देखिए फ़ोन नंबर तो क्या है यहाँ पर सबके डिफरेंट हैं, देखिए फ़ोन नंबर बिल्कुल डिफरेंट है यहाँ आपके, परंतु आशीष और आभा का फ़ोन नंबर बिल्कुल सेम है। हमारे पास ये भी primary key बन सकती थी, कब बन सकती थी, जब आशीष और आभा जो है वो अलग अलग पेरेंट्स की संतान होते। अब यहाँ पर आशीष और आभा के माता पिता एक ही हैं, तो यहाँ पर इनका रोल नंबर एक हो जाएगा, फ़ोन नंबर जो है वो एक हो जाएगा, तो ये यहाँ पर जो है वो primary key नहीं बन सकती। तो यहाँ से ये हटके क्या बन गई भैया, कैंडिडेट की बन गई। कि मतलब कि इसकी वैल्यू जब प्राइमरी जो हमारे पास की होती है, एक तो उनकी वैल्यू सेम नहीं होती, दूसरी क्या उनकी वैल्यू नल नहीं होती। परंतु जब हम यहाँ पर क्या करेंगे, कोई नंबर लिख देंगे और उसके बाद हम सेम एज डू कर देंगे, तो जो आशा की वैल्यू है वो नल हो जाएगी, तो primary key जो है हमारी नल नहीं होगी, तो ये हमारी किस में कंसिडर हो जाएगी, कैंडिडेट की में। मतलब कि ये पार्शली जो है वो primary key भी बन रही है, परंतु इसके साथ ये नल वैल्यू को भी कंटेन कर रही है। तो फ़ोन नंबर हमारा primary key बन सकता है। कंडीशन कब आएगी, जब इसके पेरेंट्स जो हैं वो सेम नहीं हैं। अब यहाँ पर हमारा फ़ोन नंबर तो नहीं है, तो ये दो हमारे पास जो है वो कॉलम में से बेस्ट primary key कौन सी बता रहा है भैया, रोल नंबर। रोल नंबर हमारा क्या बता रहा है, बेस्ट primary key को बता रहा है। तो इस तरीके से ये देख रहे हैं कि जब हमारे पास कोई दो कॉलम पर्टिकुलर दिए गए हों, उसमें से जो मिनिमम हमने वैल्यू देखना है कि ऐसा कौन सा मिनिमम कॉलम है जो बेस्ट सूटेबल कर रहा है primary key के लिए। तो यहाँ पर हमारा रोल नंबर कर रहा है, फ़ोन नंबर ही हो सकता था, परंतु फसाद फंस गया, लफड़ा पड़ गया आशा और आशीष के बीच में कि इनके पेरेंट्स सेम है, फ़ोन नंबर बिल्कुल सेम हो गया, तो roll number must be primary key. अब यहाँ पर पढ़ लेते हैं अगली वैल्यू, अगली कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है। देखिए नॉन नल वैल्यूज जो primary key होती है, the primary key must have non null value. Non null value का मतलब क्या है, नॉन नल वैल्यू से यहाँ पर दो चीज़ें आपको निकल कर आती हैं, इन चीज़ों को नोट कीजिए। नॉन नल वैल्यू में एक तो ये होगा कि जो primary key में है उसमें एक वैल्यू कंटेन होनी ही चाहिए, एक वैल्यू कंटेन होनी ही चाहिए। ऐसा नहीं है कि सपोज कीजिए आपके पास ये मैंने टेबल दे दिया और यहाँ पर इनका जो है वो फ़ोन नंबर हमने लिख दिया और यहाँ पर जो है वो इनका फ़ोन नंबर हमने सपोज कीजिए लिख दिया, यहाँ पर दूसरा लिख दिया और यहाँ पर जो है हम नल कर दें फ़ोन नंबर। अगर कहीं भी आपको कॉलम के अंदर एट्रीब्यूट के अंदर नल मिले तो वो आपका कॉलम primary key की कैटेगरी में इंक्लूड नहीं होगा। ठीक है जी, अगर आपका कोई कॉलम है वहाँ पर या तो वैल्यूज़ सेम मिले कॉलम में, या फिर आपकी जो वैल्यू है उसमें कुछ नील हो लिखा हुआ, नल हो लिखा हुआ, कॉलम की वैल्यू ब्लैंक हो, तो वो primary key की कैटेगरी में नहीं आएगा। ठीक है जी, तो दोबारा है कि for each tuple of the relation which is required for the identification of a tuple, मतलब कि अगर टपल ही आपकी खाली रह जाएगी तो हमें मालूम कैसा होगा भैया कि कौन सी टपल की बात कर रहे हैं। तो the primary key must have non null value, यानी कि नॉन नल वैल्यू मतलब नल वैल्यू इंक्लूड नहीं होगी। फॉर ईच टपल, हर एक टपल में वैल्यू का होना आवश्यक है। हर एक टपल मतलब हर एक रो में वैल्यू का होना आवश्यक है। अगर सपोज कीजिए यहाँ पर 46 ब्लैंक होता बिल्कुल, या फिर आपका जो है वो रोल नंबर में ही 102 ब्लैंक होता, तो हमारी रोल नंबर भी जो है वो primary key की कैटेगरी से बाहर चली जाती। क्यों? क्योंकि भैया primary key वैल्यू को इंक्लूड करेगी ही।
ऐसा नहीं हो सकता कि एक तो वैल्यू सेम नहीं होगी, दूसरी नल नहीं हो सकती। तीसरा हम क्या देखेंगे, इसमें यूनिक होनी चाहिए। The value of the primary key must not be duplicated, must not be duplicated in any of the tuples. मतलब कि किन्हीं और रो में वो वैल्यूज़ नहीं होनी चाहिए, जैसे कि यहाँ हमने देखा था, यहाँ पर जो है वो एक्स एक्स ही हमने कर दिया था, तो यहाँ पर रो में सारी वैल्यूज़ जो है, इस रो में भी एक्स है, इस रो में भी एक्स है और इस रो में भी एक्स है, तो यहाँ पर वैल्यूज़ रिपीट हो रही हैं, मतलब ये हमारी नेम primary key नहीं हो सकता। परंतु यहाँ पर जो है रोल नंबर बिल्कुल सेम नहीं हो सकता, तो ये हमारी जो है वो primary key काउंट हो जाएगा, ये कॉलम रोल नंबर हमारा क्या हो जाएगा, primary key की कैटेगरी में आ जाएगा। अब ये इसके तीन बेसिक वैल्यूज़ होती हैं, एक तो यूनिक होनी चाहिए, दूसरी नॉन नल वैल्यू होनी चाहिए, मतलब कि वैल्यू तो इंक्लूड होगी, और तीसरा क्या होना चाहिए, मिनिमम, मिनिमल होना चाहिए, मतलब कम से कम ऐसा कॉलम देखो जहाँ पर कि आपकी वैल्यूज़ जो हैं वो क्या हैं, वैल्यूज़ जो हैं वो नल नहीं है और वैल्यूज़ जो हैं वो अलग हैं। ठीक है, ये हमारी primary key होगी। अब एक और एग्जांपल देख लेते हैं, कैंडिडेट की यहाँ पर दिखाई जा रही है, primary key दिखाई जा रही है और अल्टरनेट की यहाँ पे दिखाई जा रही है। अब देखिए यहाँ पर हम क्या चीज़ देख लेते हैं। अब देखिए कि यहाँ पर जो है वो कैंडिडेट की कौन सा दिखा रहा है भैया, कैंडिडेट की दिखा रहा है ये स्टूडेंट आईडी कैंडिडेट की है, क्योंकि स्टूडेंट आईडी सबकी अलग हो सकती है, रोल नंबर कैंडिडेट की है, रोल नंबर सबके अलग हो सकते हैं, और ईमेल आईडी है ये कैंडिडेट की है, क्योंकि ईमेल आईडी भी सबकी अलग हो सकती है। परंतु द थिंग इज़ यहाँ पर क्यों इसने जो है वो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को कैंडिडेट की के अंदर इंक्लूड क्यों नहीं किया, क्योंकि फर्स्ट नेम और लास्ट नेम हो सकता है सबके समान ही हो, सबके एक जैसे ही हो, ऐसा काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। कोई आशीष शर्मा है, कोई निहाल शर्मा है, कोई विवेक शर्मा है, कोई आशीष ठाकुर है, कोई निशांत ठाकुर है, कोई धीरज ठाकुर है, तो लास्ट नेम और फर्स्ट नेम सेम हो सकते हैं, इसलिए हमारे जो है वो कैंडिडेट की के अंदर नहीं आते। अब ये क्या निकल कर आ गया वहाँ से, वही कॉन्सेप्ट निकल कर आ गया। देखिए हमारे पास हमने क्या दिखा था कि मिनिमल सेट होना चाहिए। अब हम हमको जो है वो कैंडिडेट की ने एक चीज़ तो दिखा दी कि भैया हमारे पास तीन कॉलम, तीन एट्रीब्यूट दिए गए हैं, उन तीन एट्रीब्यूट में से हमने primary key निकालनी है। अब हमारे को और क्या चीज़ देखनी है, एक तो मिनिमल वाली कंडीशन हमने लगा दी कि मिनिमल हमको सेट मिल गए जो रिपीट नहीं हो सकते। उसके बाद हमने कंडीशन क्या देखी कि नॉन नल वैल्यू, तो इसमें से नॉन नल वैल्यू कौन सी है भैया, नॉन नल वैल्यू भी सारी है, ग्यारह है, बारह है, तेरह है, बिल्कुल अलग है जी, ए बी सी है, एक्स वाई जेड है, एम एन ओ है, ये बिल्कुल सही है जी, ये भी अलग है हमारी। तो उसके बाद हम क्या देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि भैया यहाँ पर उसके बाद यूनिक क्या है, सबसे अलग क्या है। तो ऐसा फर्स्ट कॉलम को उठाइए जो सबसे अलग है। फर्स्ट कॉलम में हमको यही दिखा देखने को मिल गया भैया कि हमारा क्या है, जो स्टूडेंट आईडी है वो बिल्कुल अलग है। यहाँ पर एक रोल नंबर है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर तीन है। उसके बाद हम नेक्स्ट कॉलम पे शिफ्ट होंगे। जब हमारे को ऑलरेडी स्टूडेंट आईडी यहाँ पर दिखा दी है, स्टूडेंट आईडी जब ऑलरेडी हमको दिखा दी है, तो हम नेक्स्ट कॉलम के ऊपर जाएंगे नहीं। क्यों? क्योंकि हमको मिनिमल वैल्यू को देखना है, कम से कम वैल्यू को देखना है। अगर फर्स्ट में हमारे पास कम वैल्यू काउंट हो रही है तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जाएंगे नहीं। अब यहाँ पर सपोज कीजिए अगर ईमेल आपका होता तो ऐसा हो सकता है भैया कि जो टॉम और निक है इन दोनों का जो हमारा ईमेल है वो सेम ही होता, तो ये हमारी जो कैंडिडेट की के अंदर नहीं आती। उसके बाद अल्टरनेट की की अगर हम बात करें कि इनके अलावा और कौन की कीज़ हैं हमारी जो primary key बन सकती है, तो हमारा रोल नंबर बिल्कुल जी हाँ, रोल नंबर भी हमारा जो है वो primary key बन सकता था। इसके बाद ईमेल एड्रेस भी primary key बन सकता था।
बट कंडीशनल में बन सकता था अगर हमारी सबका ईमेल एड्रेस सेम नहीं होता। तो ये हमारे पास अल्टरनेट की आ गई, ये हमारे पास कैंडिडेट की आ गई। कैंडिडेट की का मतलब क्या है कि ऐसी वैल्यूज़ कैंडिडेट की में हमारी जो है वो नल वैल्यू भी इंक्लूड हो सकती है। इस चीज़ को आप याद रखिए, परंतु प्राइमरी वैल्यू में, primary key में नल वैल्यू को इंक्लूड नहीं रखा जा सकता। एक और हमारे पास जो है वो जो है वो क्या निकल कर आता है, टेबल निकल कर आता है। अब यहाँ पर देखिए प्रोडक्ट दिया गया है, ये प्रोडक्ट की डिटेल है। ये सपोज कीजिए आप आटा हो सकता है, चावल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। प्रोडक्ट कंपनी की आईडी यहाँ पर देखिए कि ये कंपनी की आईडी दे दी गई है कि किस कंपनी ने इस प्रोडक्ट को बनाया है। ये प्रोडक्ट की आईडी दे दी गई है भैया कि प्रोडक्ट की आईडी क्या है, और ये हमारा प्रोडक्ट का नाम दिया गया है। अब हम यहाँ पर सपोज कर लेते हैं जैसे कि यहाँ कंपनी जीरो नाइन दे दी, कंपनी ट्वेल्व दे दी, कंपनी जीरो टू दे दी। हम इन कंपनी को कुछ और नाम दे देते हैं। हम इस कंपनी को क्या कर देते हैं भैया, ये टाटा, इसको हमने क्या कर दिया कि टाटा का दे दिया, इसको हमने क्या कर दिया टाटा, इसको हमने फॉर्चून दे दिया, और इसको हमने क्या दे दिया पी मार्क दे दिया। टाटा, फॉर्चून और पी मार्क, ये दो कंपनियां हमने तीन कंपनियां बता दी। अब प्रोडक्ट की आईडी क्या है भैया, टाटा की आईडी क्या है 111। ये टाटा की आईडी ना होके किसकी आईडी है, प्रोडक्ट की आईडी है। और फॉर्चून की आईडी क्या है 121, और पी मार्क की आईडी क्या है 130। अब प्रोडक्ट क्या है भैया, टाटा बना रहा है नमक, तो नमक हमने एक्स से बना दिया। अब फॉर्चून बना रहा है यहाँ पर तेल, तो तेल वाई से बना दिया, और पी मार्क भी बना रहा है यहाँ पर तेल, तो तेल यहाँ पर जेड से हो गया। परंतु अब क्या ऐसा हो सकता है कि टाटा जो है कल को नमक बनाना भी शुरू कर दे, तो बिल्कुल सही हो सकता है। और ऐसा भी हो सकता है कि टाटा जो कंपनी है वो कल को तेल निकालना भी शुरू कर दे, <laughs> तेल निकालना भी शुरू कर दे, एक फनी वर्ड हो गया, जो टाटा है वो कल को तेल आपका बनाना शुरू कर दे तो वो भी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यहाँ पर एक्स की जगह भैया वाई भी तो आ सकता है, क्योंकि प्रोडक्ट का नाम तो ऑयल ही रहेगा, प्रोडक्ट का नाम थोड़ी चेंज हो जाएगा। प्रोडक्ट तो प्रोडक्ट का नेम है आपका वो ऑयल ही रहेगा। और ऐसा भी हो सकता है कि जो कल को फॉर्चून है वो आपका कल को सॉल्ट बनाना शुरू कर दे तो प्रोडक्ट का नाम यहाँ पर एक्स हो जाएगा। तो ये हमारी जो है प्रोडक्ट के नेम तो हमारे जो है वो primary key नहीं बन सकते। क्यों? क्योंकि प्रोडक्ट के नेम सभी के सेम होते हैं। प्रोडक्ट की आईडी क्या हमारी बन सकती है? जी हाँ, प्रोडक्ट की आईडी हमारी बिल्कुल सही primary key बन सकती है। क्यों? क्योंकि जो टाटा के पैकेट की आईडी होगी वो सिर्फ टाटा के पैकेट की ही आईडी होगी। अगर यहाँ पर फॉर्चून का सॉल्ट का पैकेट होगा तो उसकी आईडी अलग होगी। उसी तरीके से अगर हम कंपनी आईडी की बात करें तो कंपनी का नाम हमारा जो है वो क्या नहीं हो सकता, कंपनी का नाम हमारा जो है वो primary key नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि उसी कंपनी के नाम से कोई और प्रोडक्ट भी तो बन सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आप कंपनी के नाम से हमने यहाँ पर जो है वो सॉल्ट भी बना दिया और यहाँ पर जो है वो ऑयल भी बना दिया, तो एक ही कंपनी के नाम से डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोडक्ट्स बन सकते हैं। परंतु एक प्रोडक्ट की, एक साल्ट के पैकेट की आईडी या उसका क्यूआर कोड तो अलग होगा। तो इस तरीके से हमारी जो है वो प्रोडक्ट आईडी बिल्कुल अलग हो जाएगी। यहाँ पर हम एक और चीज़ देखते हैं, स्टूडेंट आपका चार्ट आ गया, तो रोल नंबर हमने दिखा दिया यहाँ पर, यहाँ पर नेम दिखा दिया एंड्रयू अगस्तो, एंड्रयू एंड्रयू और अगस्तो, क्लास दिखा दी 556 और यहाँ पर फ़ोन नंबर दिखा दिया। आप देखिए यहाँ पर एक चीज़, यहाँ पर देखिए फ़ोन नंबर दोनों के अलग हैं। अब हो सकता था ये हमारी primary key बन सकती थी, परंतु यहाँ पर जो कॉलम है, ये सेल है, ये बिल्कुल हमारा एम्प्टी दिया गया है। बिल्कुल क्या दिया गया है, एम्प्टी दिया गया है। ये हमारा जो रो है, इस रो का जो एक बॉक्स है ये बिल्कुल एम्प्टी दे दिया गया। तो जैसे ही ये एम्प्टी हो गया तो ये हमारा जो है वो primary key में ना इंक्लूड होकर यूनिक की में चला गया है, क्योंकि इसकी वैल्यू हमारी एम्प्टी हो सकती है। तो कैन हैव नल वैल्यू, परंतु अगर यहाँ पर हमारा सपोज कीजिए सौ नंबर यहाँ पर डाल दिया होगा था होता तो ये हमारा जो primary key बन सकता था। उसी तरह रोल नंबर को देखिए तो रोल नंबर एक है, दो है, तीन है, तो primary key no null values, मतलब इसके अंदर कोई नल वैल्यू नहीं है और सारी जो वैल्यू है वो एक दूसरे से अलग है, तो ये हमारी primary key बन गई। अब नेम को देख लेते तो एंड्रयू है, एंड्रयू है, दो जगह एंड्रयू आ गया, तो यहाँ पर मतलब ही बन नहीं बनता primary key, क्योंकि primary key बिल्कुल अलग होनी चाहिए। क्लास की बात करो तो यहाँ पर एंड्रयू की भी क्लास फिफ्थ आ गई और अगस्तो की भी फिफ्थ आ गई, तो ये हमारा द्वारा है जो ए, किसका primary key का कॉन्सेप्ट नहीं बनता। तो एक सबसे बेहतरीन कॉन्सेप्ट क्या बनता है, सिर्फ रोल नंबर का, इसके साथ फ़ोन नंबर का बन सकता था अगर यहाँ पर कोई अलग फ़ोन नंबर होता। परंतु कई केस में केसेस में ऐसा देखा गया है कि कईयों के फ़ोन नंबर बिल्कुल सेम होते हैं। पोस्ट कोड अगर आप एस टी डी मिला रहे हो तो वहाँ पर जो आपका एस टी डी पिन होता है वो बिल्कुल सेम होता है, पोस्ट कोड नंबर आपका बिल्कुल सेम होता है, तो ये हमारे primary key के अंदर इंक्लूड नहीं रहेंगे। अब नेक्स्ट देख लेते हैं कि it is possible to delete the set primary key from an attribute using alter and drop. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि हम अल्टर और ड्रॉप करके क्या कर सकते हैं भैया, primary key को बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं। अल्टर क्या करना है, मॉडिफिकेशन करना, ड्रॉप का मतलब है पूरे टेबल को ही ख़त्म कर देना। अल्टर और ड्रॉप के बारे में हम टॉपिक वाइज आगे बताएंगे, बिल्कुल जड़ तक इसकी जाएंगे। आज की वीडियो में हमने फोकस रखना है किसके ऊपर भैया, primary key के ऊपर ही। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं एक बारी दोबारा वीडियोस, हमने यहाँ पर क्या डिस्कस किया। सबसे पहले हमने डिस्कशन किया primary key के स्टेटमेंट के बारे में, उसके बाद हमने टेबुलर फॉर्म में देखा कि किस तरीके से primary key हमारी होती है। उसके बाद हमने कंडीशंस देखी कि क्या-क्या कंडीशन होती हैं। आफ्टर that हमने यहाँ पर कंडीशन के बाद हमने जो है वो दो टेबल्स की फॉर्म से बताया कि कैंडिडेट की primary key और अल्टरनेट की किस तरीके से हमारी primary key बन सकती हैं। उसके बाद हमने यहाँ पर कंपनी का एग्जांपल आपको दिया और बाद में जो है वो स्टूडेंट का एग्जांपल देखा। हमने यूनिक की को भी आपको डिफाइन किया कि यूनिक की, की में हमारी नल वैल्यू इंक्लूड हो सकती है। उसके बाद हमने ये भी देखा कि primary key को किन के द्वारा जो है वो डिलीट किया जा सकता है, अल्टर और ड्रॉप की सहायता से। अब हम चलते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। पहला क्वेश्चन है कि how many primary keys can be have in a table. एक टेबल के अंदर हमारी कितनी primary key होनी चाहिए। कमेंट बॉक्स में आप मुझे इसका आंसर बताइए, एक टेबल के अंदर कितनी हमारे पास primary key होनी चाहिए, अगर आपके कॉन्सेप्ट समझ आ रहे हैं कितनी होनी चाहिए भैया। ऑप्शन नंबर एक, एक टेबल के अंदर हमारी जो है वो एक ही primary key हो सकती है। जैसे कि हमने देखिए यहाँ पर देखा है, यहाँ पर हमारा रोल नंबर primary key के अंदर आ गया तो एक ही primary key होगी हमारी। उसके बाद हमारा जो है प्रोडक्ट आईडी में प्रोडक्ट की जो है वो डिटेल आ गई, प्रोडक्ट की क्या आ गई, प्रोडक्ट की आईडी आ गई, तो ये हमारी primary key बनकर आ गई। उसी तरह यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारी जो स्टूडेंट आईडी है वो हमारी primary key बन गई। और उसके साथ ही हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर हमारा जो है वो रोल नंबर है वो हमारा जो है वो primary key की कैटेगरी में चला गया है। तो ये हमारा जो primary key की वैल्यू है वो बिल्कुल एक ही होनी चाहिए। तो option number A will be right one. उसके बाद by default which key creates clustered index, ऐसी कौन सी की है जो हमारा क्लस्टर्ड इंडेक्स को डेवलप करती है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क इस क्वेश्चन को कर लीजिएगा। तो क्लस्टर्ड इंडेक्स को जो बनाती है हमारी, वो बनाती है हमारी प्राइमरी इंडेक्स। अब भैया हमारा क्वेश्चन उठ जाता है कि क्लस्टर्ड इंडेक्स और सिंपल इंडेक्स में फ़र्क क्या होता है। तो मोटी मोटी लैंग्वेज में आपको बता देता हूँ। देखिए, जो हम बुक के पीछे जब हमारे कोई इंडेक्स बने होते हैं, एक अरेंजमेंट फॉर्म में, सॉर्टिंग फॉर्म में बने होते हैं, वो हमारे सिंपल इंडेक्स होते हैं। परंतु क्लस्टर्ड इंडेक्स हमारे क्या होते हैं कि जहाँ पर हमारे ऑर्डर रिपीट होते हैं, एक दो तीन चार पाँच ऑर्डर रिपीट हो रहे हैं, रिपीटिशन में जा रहे हैं, वो हमारे क्लस्टर्ड इंडेक्स होते हैं। ये हमारी शॉर्ट फॉर्म है। नेक्स्ट टॉपिक में मैं इसे कवर करवा दूंगा। अगर आप चाहते हो कि इस तरीके की वीडियो लाई जाए, कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा। तो मोटी मोटी भाषा में आप सीख ले कि जब जो आपके जो है वो बुक के पीछे फर्स्ट पेज पे जो इंडेक्स बना होता है वो आपका सिंपल इंडेक्स होता है। क्लस्टर्ड इंडेक्स में सॉर्टिंग होती है, सॉर्टिंग रिपीट होती है। जो आपकी सॉर्टिंग है, अरेंजमेंट है, आपकी इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख रहे हो, डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिख रहे हो, असेंडिंग में लिख रहे हो, डिसेंडिंग में लिख रहे हो, वो आपका क्या होता है, रिपीट होता है इंडेक्स को बनाते समय, तो वो हमारा क्लस्टर्ड होता है। इसके ऊपर वीडियो बहुत जल्दी लेकर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is true about unique and primary key. अब ये देखिए, हमने यहाँ कॉन्सेप्ट बढ़ा यूनिक की का और primary key का। अब इसमें हमें क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पर हम जाके क्वेश्चन को देखते हैं कि a unique key can have multiple null values but primary key can't have. तो यूनिक की की जो है वो मल्टीपल नल वैल्यूज हो सकती हैं, परंतु primary key की मल्टीपल नल वैल्यूज नहीं हो सकती। तो स्टेटमेंट बिल्कुल कोरी करारी गलत है, क्योंकि primary key में हमारे पास मल्टीपल तो छोड़िए एक भी नल की नहीं हो सकती, तो ये हमारी बिल्कुल गलत हो गई। अगली स्टेटमेंट पढ़ते हैं कि unique can have a single null value but primary can't have even single values. तो बिल्कुल सही है कि यूनिक की हमारे पास एक सिंगल वैल्यू हो सकती है, एक से ज़्यादा भी हो सकती है, परंतु एक तो होगी, परंतु primary key की हमारे पास जो है वो एक भी सिंगल या नल वैल्यू नहीं हो सकती। तो option number B will be right one. Next question है, which of the following is not a key in SQL structure query language के अंदर इनमें से कौन सी की नहीं है? primary key भी होती है, फॉरेन की भी होती है, अल्टरनेट भी होती है, सेकेंडरी भी। अब देखिए अल्टरनेट की पढ़ चुके हैं हम, primary key भी पढ़ चुके हैं, फॉरेन की आगे पढ़ेंगे तो सेकेंडरी की जो है वो एसक्यूएल के अंदर नहीं होती है। अब ये क्वेश्चन है कि which of the following is the best example of primary key. अब primary key का इनमें से कौन सा बेस्ट एग्जाम्पल होगा? इतनी सारी लिस्ट आपको कीज की दे दी है। अब आपका काम क्या है, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए कि primary key इनमें से कौन सी नहीं हो सकती। क्या इंप्लॉय का नेम primary key हो सकती है? क्या एम्प्लॉय का फोन नंबर primary key हो सकती है? एम्प्लॉय का एड्रेस हो सकती है, आईडी हो सकती है, कैबिन नंबर हो सकता है, एज हो सकती है, व्हीकल हो सकता है, व्हीकल का नंबर हो सकता है, ड्रेस का कोड हो सकता है। अपने दिमाग के घोड़ों को दौड़ाइए और इस वीडियो को एक बारी दोबारा देखिए, जो मैंने समझाया उसको परखिए अपने दिमाग की कसौटी पर, कंडीशन की और क्वेश्चन की कसौटी पर, और बताइए मुझे कि इनमें से कौन सी जो है वो best, one of the best primary key हो सकती है आपकी। तो ये थी आपकी आज की वीडियो primary key के रिगार्डिंग। जल्दी हम जो है वो कैंडिडेट की, फॉरेन की, इनको कवर करेंगे और कॉन्सेप्ट की जड़ तक जाएंगे। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में, हमने जो ये टॉपिक शुरू किया, ये इनिशिएटिव शुरू किया है कि हम इस तरीके से अब लेकर चलेंगे Concepts को, क्योंकि अब जो है वो mock test कराने का मेरे को लगता नहीं है कुछ फ़ायदा होगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अभी मुझे लगता है कि एग्जाम जो है वो एक डेढ़ महीना तो लग जाएगा। तो अभी हम क्या करेंगे, हमारे पास समय है, कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी को लेकर चलेंगे। तो किस तरीके की आपको वीडियो लगी, कोई सजेशन हो हम, हमें हमारे लाइक कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। channel के ऊपर नया हो क्योंकि channel को कीजिएगा सब्सक्राइब। क्यों? क्योंकि हम जो है वो बेहतरीन कॉन्टेंट और एक ईजिएस्ट वे में आपके लिए लेकर आते हैं डेली बेसिस पर वीडियो। वीडियो कैसी लगी हो ज़रूर, ये जो हमने इनिशिएटिव लिया है कि इस तरीके से हम जो है वो सिलेबस को कवर करेंगे, तो ये आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें इसका आंसर जरूर बताइए। क्या क्या इंप्रूवमेंट हमें करनी चाहिए वो भी आप हमें बताइएगा। मिलते हैं किसी और दिन किसी नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर और कीज़ की से, की से रिलेटेड ही अलग टॉपिक के ऊपर। टिल then preparation को बूस्ट रखिए। जय हिंद, जय भारत, जय himachal, God bless you all.